Rajasthan में एग्जिट पोल के बाद अलग अलग एग्जिट पोल हर तरीके से सामने आ रहे हैं। वैसे ही फलोदी सट्टा बाजार में भी अपना एक एग्जिट पोल होता है, अपनी एक सरकार बनाने का एक दावा होता है और वही दावा हम आपके सामने लेकर आए हैं। इस दावे में हम आपको बहुत सारी चीज़ें बताएंगे सट्टा बाजार को लेकर। सट्टा बाजार में इस दावों को 10 संभाग में बांटा गया है। 10 संभाग में जितनी भी विधानसभा सीटें हैं, यानी 200 सीटें हैं। हालांकि 199 सीटों पर चुनाव हो रहा है, करणपुर की एक सीट में चुनाव नहीं हो रहा है। 199 सीटों में क्या कुछ हो रहा है वो तमाम चीज़ें इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जिस प्रकार से लगातार दोस्तों आपने कमेंट कर कर जो चीज़ें हमें बताई है, जो जिन चीज़ों पर आपने ये जाहिर किया है भी यहाँ से आपका समीकरण गलत है और यहाँ पर ये जीत सकते हैं, हमने उस समीकरण पे फिर से विचार किया है और वहाँ पर अपने सोर्सेज से एक बार फिर से उस सीटों को फिर खंगालने का प्रयास किया है। आपके प्रत्येक कमेंट हमारे लिए अनमोल है और हम हर कमेंट पर उस पर हम जो है सर्वे करते हैं, रिसर्च करते हैं। सबसे पहले पूरे संभाग यानी जितने भी संभाग है उसके 199 सीटों पर हम आपको इस एग्जिट पोल के बारे में बताएंगे। यह ऐसा एग्जिट पोल है जिसका दावा ये किया जा रहा है भी ये पूरा का पूरा फिट बैठेगा और पूरा का पूरा एग्जिट पोल सेम यही रहेगा। हालांकि ये तो 3 दिसंबर यानी जब चुनाव परिणाम सामने आएंगे तब सारी चीज़ें सामने आएंगी, लेकिन उससे पहले क्या कुछ चल रहा है चलिए शुरू करते हैं। तो बांसवाड़ा की तीन बांसवाड़ा संभाग की 3 जिलों की 11 सीटों का अनुमान एग्जिट पोल सामने आया है। इस अनुमान और एग्जिट एग्जिट पोल की माने तो बीजेपी इस संभाग से, बांसवाड़ा संभाग से 8 सीटें ले जा सकती हैं, 2 कांग्रेस के खाते में जा सकती है और एक अन्य के खाते में। जिस 8 सीटों की बीजेपी एग्जिट पोल में ले जा रही है, अगर उस 8 सीटों की बात करें तो उसमें धरियावद है, डूंगरपुर है, आसपुरा है, सांगवाड़ा है, गढ़ी सीट है, बांसवाड़ा है, बागीडोरा है और कुंभलगढ़, कुशलगढ़ कुंभलगढ़ ऐसी एक सीट है जहां बीजेपी मजबूत है। एग्जिट पोल के अनुसार बीजेपी यहां से सीट निकाल सकती है। लेकिन दो वो कौन सी सीट है जहां पर कांग्रेस मजबूत है, एग्जिट पोल के अनुसार वो 2 सीटें कांग्रेस के खाते में जा सकती है, तो वो घाटोल और प्रतापगढ़ की 2 ऐसी सीटें हैं जो कांग्रेस के खाते में जा सकती हैं। अब रही बात एक अन्य सीट भी इस संभाग में दिखाई गई थी, तो वो अन्य सीट जो है चौसासी की ऐसी सीट है जो कहीं ना कहीं अन्य के खाते में जा सकती है। वहीं अगर मैं अगले संभाग जोधपुर की बात करूं तो जोधपुर के करीबन 6 जिलों के 19 सीटों का एग्जिट पोल सामने आया है। इस 6 जिलों की 19 सीटों की बात करें तो यहाँ पर भाजपा जो है 9 seat, Indian National Congress 8 seat और अन्य जो है वो 2 सीट, यानी जोधपुर संभाग में कहीं ना कहीं भाजपा और कांग्रेस की बहुत ज़बरदस्त कांटे की टक्कर है। ये जोधपुर जोधपुर वही संभाग है जिसमें कांग्रेस के सीएम अशोक गहलोत यहाँ से आते हैं। अब अगर मैं बात करूँ तो आ, कौन सी वो आठ सीटें हैं, नौ सीटें हैं जो BJP के खाते में जा रही हैं, तो उनकी बात करें तो इस एग्जिट पोल के अनुसार फलोदी की सीट, शेरगढ़ की सीट, जोधपुर की सीट, सूरसागर की सीट, लूनी, बिलाड़ा, जैसलमेर, पोकरण और सिवाना की जो सीट है वो सीधे तौर पर BJP के खाते में एग्जिट पोल में दिखाई गई है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस में ओसियां की सीट है जहां पर दिव्या मदेरना लड़ रही है, हॉट सीट माना जाता है। भोपालगढ़ की बात करें, सरदारपुरा की बात करें, बाड़मेर की बात करें, बैतू, पचपदरा, गुड़ा मिलानी और चौहटन की ऐसी सीट है जो आठ सीट जो जो सीधे तौर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में ये जो है दिखाई जा रही है। अब अगर मैं बात करूं तो दो अन्य कौन सी है, शिव सीट जो काफ़ी हॉट सीट पूरे राजस्थान में चर्चा में रही है शिव सीट, क्योंकि यहाँ पर पहले भाजपा में शामिल हुए रविंद्र सिंह भाटी और उसके बाद बागी होकर लड़ रहे हैं। ये शिव सीट पर कहीं ना कहीं त्रिकोणीय मुकाबला है, लेकिन इस एग्जिट पोल के अनुसार शिव सीट से कहीं ना कहीं अदर्स यानी अदर्स की बात करें तो निर्दलीय तो रविंद्र सिंह भाटी लड़ रहे हैं, तो रविंद्र सिंह भाटी मजबूत दावेदार है और यहाँ से सीट निकाल सकते हैं। लोहावट जो दूसरी सीट है जो कहीं ना कहीं जोधपुर संभाग में जो है अन्य के खाते में जा सकती है। अब मैं अगर अगले संभाग कोटा की अगर मैं बात करूँ तो कोटा में करीबन चार ज़िले की सत्रह सीटों का एक एग्जिट पोल सामने आया है और सा चार ज़िले और सत्रह सीटों की अगर मैं बात करूँ तो BJP के खाते में बारह सीट दिखाई गई है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में पाँच सीट दिखाई गई है और अन्य यहाँ पर जीरो रहेंगे, यानी यहाँ पर BJP और कांग्रेस की टक्कर रहेगी, अन्य कोई भी कोटा संभाग में कोई अपना बहुत बड़ा रोल अदा नहीं कर पाएगा। अब BJP की बारह कौन सी सीटें हैं उसकी अगर मैं बात करूँ तो कोटा संभाग में हिंडोली की सीट है, केशोराय पाटन की सीट है, बूंदी सीट है, सागोद सीट है, कोटा दक्षिण है, रामगंज मंडी है, अंता है, छाबड़ा है, डग सीट है, झालरापाटन सीट है, खानपुर सीट है, मनोहर थाना सीट है। ये कोटा वही संभाग है जहाँ पर भाजपा की सीएम जो है वो यहीं से आती है और ये बड़ा हॉट सीट है। और ये तमाम चीज़ें बात करें तो कहीं ना कहीं जोधपुर के मुकाबले अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पर भाजपा ज़्यादा मजबूत नज़र आ रही है इस संभाग में। और अगर मैं यहाँ पर जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की पाँच सीटें दिखाई गई है इस कोटा संभाग में, वो कौन कौन सी है वो मैं बता देता हूँ। पिपलदा की सीट है, कोटा उत्तर है, किशनगंज है, बास अटरू है और लाडपुरा सीट। ऐसी ये सीट जो है वो सीधे तौर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में एग्जिट पोल के अनुसार दिखाई गई है। अब मैं अगले संभाग सीकर की बात करूँ तो सीकर संभाग जो है, सीकर संभाग काफ़ी हॉट संभाग है। यहाँ पर काफ़ी अलग अलग तरीके के समीकरण सामने आते रहे हैं। सीकर संभाग को लेकर क्या कहता है सट्टा बाजार, उसमें मैं अगर मैं आपको बताऊं, पाँच जिले सीकर संभाग में बताए गए जिसमें से इक्कीस विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे या एग्जिट पोल सामने आया। अगर इस एग्जिट पोल की माने तो BJP कहीं ना कहीं इस 21 सीटों में 9 सीट और इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में 11 सीट और अन्य के खाते में एक सीट, यानी यहाँ पर कांग्रेस जो है बहुत ज़बरदस्त वापसी कह सकते हैं सीकर सीकर संभाग में कर रही है। अब सबसे पहले मैं बात करूंगा भाजपा कौन सी नौ सीटें जो है सीकर संभाग से जीत सकती है एग्जिट पोल के अनुसार एक अनुमान। तारानगर की सीट है, चूरू की सीट है, खेतड़ी की सीट है, रतनगढ़ की सीट है, नवलगढ़ की सीट है, फतेहपुर की सीट है, धौंद की सीट है, खंडेला है और श्री माधोपुर है। सीकर संभाग में आपको बता दूं तारानगर ऐसी सीट है जहां पर राजेंद्र राठौड़ एक अपनी सीट छोड़कर यहां से तारानगर से लड़ रहे हैं, तो एक हॉट सीट मानी गई। यहां पर काफ़ी विवाद भी हुआ, मतदान के दिन भी विवाद हुआ, तो काफ़ी हॉट सीट है। यहां पर दोनों ही अपने अपने दावे कर रहे हैं। सामने बुडानिया हैं कांग्रेस से, वो भी अपने अपने दावे कर रहे हैं। इस दावों में कितनी सच्चाई होती है एग्जिट पोल तो हालांकि भाजपा के राजेंद्र राठौड़ को जिता रहा है। अब आगे तीन तारीख को जो ईवीएम खुलेगी उस समय ये कंफर्म हो पाएगा अभी आखिर कौन जीत रहा है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की 11 सीटों की जो बात करूं सीकर संभाग से, तो वो मैं आपको बता दूं, शादुल शहर की सीट है, सरदार शहर की सीट है, सुजानगढ़ की सीट है, पिलानी की सीट है, सूरजगढ़ की सीट है, झुंझुनू की सीट है, मंडावा है, लक्ष्मणगढ़ है, सीकर है, दातारामगढ़ है, नीमका थाना है। ये तमाम वो सीटें हैं जहां पर इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी 11 सीटों में इंडियन नेशनल कांग्रेस जीत सकती है। एक इस संभाग में अन्य भी है, उदयपुर वाटी। उदयपुर वाटी में कहीं ना कहीं एक अन्य जो है मुकाबले में है, वो जो कहीं ना कहीं सीट निकाल सकता है। वहीं मैं अगर अगले संभाग बीकानेर की बात करूं तो बीकानेर संभाग में बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जो कहीं ना कहीं हॉट सीटें मानी जाती है और बीकानेर संभाग भी काफ़ी अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है, क्योंकि कांग्रेस के यहाँ से तीन से चार मंत्री जो है बीकानेर ही संभाग से आए हैं। तो अगर मैं बीकानेर संभाग की बात करूँ तो बीकानेर संभाग के करीबन चार जिलों के आंकड़ों में 18 सीटों का एग्जिट पोल जो है वो इस पूरे जो है सट्टा बाजार की तरफ से जारी किया गया है। और अगर मैं मानूं, अगर इन इस सट्टा बाजार की माने तो 11 जो है, 18 में से 11 सीट BJP के खाते में, तीन सीट कांग्रेस के खाते में, तीन अन्य के खाते में और एक सीट पर अलग तरीके की कड़ी टक्कर बताई गई है, यानी इस सीट को लेकर कोई बड़ा खुलासा नहीं किया गया है। अब वो कौन सी 11 सीट हैं जो BJP के खाते में जा सकती है, तो वो एग्जिट पोल के अनुसार सादुल शहर है, श्री गंगानगर है, रायसिंह नगर है, अनूपगढ़ है, नोहर है, भादरा है, खाजूवाला है, बीकानेर पश्चिम पूर्व है, कोलायत है और लूनकरणसर है। अगर इन 11 सीटों की बात करें तो इसमें से रायसिंहनगर में कड़ी टक्कर है, हालांकि इनके अनुसार एग्जिट पोल के अनुसार BJP जीत सकती है। नोहर और भादरा में भी कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। अब अगर मैं बात करूं तो तीन कौन सी वो सीटें हैं जो कांग्रेस के खाते में एग्जिट पोल ने दिखाई है, तो सूरतगढ़ की सीट कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है, पीलीबंगा की सीट विनोद कोठवाल के खाते में यानी कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है, नोखा की सीट भी कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है। अब अन्य भी यहाँ पर तीन सीटें जीत सकते हैं, उसमें से संगरिया में अन्य को मजबूत बताया गया है, हालांकि टक्कर त्रिकोणीय है। अब कौन मजबूत होगा और इस एग्जिट पोल कितना खरा उतरेगा वो तीन तारीख को पता चल पाएगा। हनुमानगढ़ में भी अन्य को यानी त्रिकोणीय मुकाबला है, इसमें भी कहीं ना कहीं अन्य को एक अलग जगह पर बिठाया गया, अभी अन्य ज़्यादा मजबूत है। हालांकि तीन दिसंबर को पता चल पाएगा, लेकिन इस एग्जिट पोल के अनुसार हनुमानगढ़ में अन्य मजबूती के साथ आ गए है। डूंगरगढ़ की सीट पर भी अन्य को मजबूत बताया गया है। बीकानेर संभाग का ये समीकरण हमने आपको बताया। अब अगले जिले अगर अजमेर की बात करूं, अजमेर की नौ जिले हैं, नौ नौ जिलों में तेईस सीटों का समीकरण सामने है, विधानसभा सीटों का एग्जिट पोल सामने है। इस अगर तेईस सीटों की बात करें तो BJP के खाते में ग्यारह सीट दिखाई गई है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में नौ सीट और अन्य के खाते में तीन सीट दिखाई गई है। इस एग्जिट पोल की माने तो BJP कहीं ना कहीं दो सीटें फालतू ले जा सकती है कांग्रेस के मुकाबले, लेकिन अन्य भी मजबूत है, यानी अन्य भी तीन सीटें, यानी यहाँ पर अन्य मजबूती के साथ आगे बढ़ा है। अगर मैं बात करूँ भाजपा की, वो कौन सी ग्यारह सीटें हैं जो भाजपा ले जा सकती है इस एग्जिट पोल के अनुसार, तो मैं आपको बता दूं मालपुरा की सीट है, निवाई की सीट है, देवली उनियारा की सीट है, पुष्कर है, अजमेर दक्षिण है, नसीराबाद है, ब्यावर है, जायल है, डेगाना, परबतसर और नावा। ये ग्यारह वो तमाम सीटें हैं जो BJP ले जा सकती है। अब कांग्रेस की बात करूँ तो कांग्रेस की वो कौन सी नौ सीटें हैं जो कांग्रेस ले जा सकती है। इस अजमेर संभाग में कांग्रेस टोंक से, किशनगढ़ से, अजमेर उत्तर से, मसूदा से, केकड़ी से, लाडनू से, नागौर से, मकराना से और शाहपुरा, ये वो तमाम नौ सीट है जहां पर कहीं ना कहीं कांग्रेस मजबूत है और एग्जिट पोल के अनुसार कांग्रेस यहां से सीट निकाल सकती है। इस संभाग में तीन ऐसी सीटें भी हैं जहां पर अन्य जो है कब्जा कर सकते हैं एग्जिट पोल के अनुसार, वो तीन अन्य हैं डीडवाना, खींवसर और मेड़ता। ये तीन ऐसी सीट है जहां पर अन्य का कब्जा रह सकता है। अब अगले संभाग जयपुर की बात करेंगे। बड़ा संभाग है, सात जिले हैं, चौंतीस से ज़्यादा विधानसभा सीटें हैं। सात जिले और चौंतीस से ज़्यादा विधानसभा सीटों का ये आंकलन जो है वो सामने आया है। इस अगर इस आंकलन की अगर मैं बात करूँ तो चौंतीस विधानसभा सीटों का जो एग्जिट पोल सामने है, जिसमें BJP एक तरफा छब्बीस सीटें, इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में सात सीटें और एक अन्य के खाते में, यानी BJP बहुत बड़ी पार्टी जो है जयपुर संभाग यानी जयपुर के आसपास से जीत कर आएगी, ऐसा एक एग्जिट पोल में अनुमान लगाया गया है। अब वो कौन सी छब्बीस सीटें हैं जहां पर BJP को मजबूत बताया गया और एग्जिट पोल ने यह दावा किया है कि यहां से BJP अपनी सीटें निकाल देगी, तो वो मैं आपको बता दूं, कोटपुतली है, चौमू है, दूदू है, जोटवाड़ा है, आमेर है, जमोरा रामगढ़ है, हवा महल है, विद्याधर नगर है, आदर्श नगर है, मालवीय नगर है, बगरू है, तिजारा है, सांगानेर है, चाकसू है, किशनगढ़ बास है, मुंडावर है, बहरोड है, बानसूर है, अलवर ग्रामीण है, अलवर शहर है, राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ है। तो ये जो सीटें हैं वो कहीं ना कहीं जो है ऐसा बताया जा रहा है भी यहाँ पर जो है BJP जो है अपना कमल खिला सकती है। एग्जिट पोल के अनुसार BJP इसके अलावा कंठूमर भी, बांदीकुई भी, महेवा और सिकरौई लाल सोट भी चार ऐसी सीटें जो है जो है यहाँ पर भी BJP को मजबूत और एग्जिट पोल ने दावा किया है कि यहाँ पर जो है BJP कमल खिला सकती है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करें तो वो कौन सी चार सीटें हैं जहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस मजबूत है, तो वो हम आपको बता दें। इस एग्जिट पोल के अनुसार विराटनगर, फुलेरा, सिविल लाइंस, बस्सी, किशनपोल, दौसा और रामगढ़, ये ऐसी सीटें हैं जहां पर जयपुर संभाग में इन सीटों पर यानी इन सात सीटों पर कांग्रेस को बहुत मजबूत बताया गया है। एग्जिट पोल के अनुसार यहाँ से कांग्रेस जीत जाएगी। एक अन्य भी है, वो थानागाजी की सीट है, जिसमें यह दावा किया गया है कि अन्य जो है थानागाजी में अन्य व्यक्ति जो है वो जीत सकता है, यानी दोनों ही पार्टियों को मात दे सकता है। करेंगे पाली संभाग में चार जिले हैं, चार जिलों की चौदह सीटों का एग्जिट पोल सामने आया है। चौदह जिलों की फलोदी सट्टा बाजार का एग्जिट पोल की अगर मैं बात करूं तो इसमें भाजपा और कांग्रेस दोनों को हुई आपस में है, लेकिन यहाँ पर भाजपा मजबूत बताई गई है। मजबूत क्यों बताई गई है वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको बता दें भी भाजपा जो है इस पाली संभाग से 11 सीटें जो है जीत सकती है, ऐसा एक एग्जिट पोल में अनुमान लगाया गया सट्टा बाजार की तरफ से, और इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में तीन सीटें यहाँ से जा सकती है। अब सवाल ये है भी 11 सीटें भाजपा कौन सी जीत रही है और तीन सीटें कांग्रेस कौन सी जीत रही है, तो हम आपको बता देते हैं। भाजपा की अगर 11 सीटों की बात करें तो उसमें जैतारण है, पाली है, मारवाड़ जंक्शन है, बाली है, सुमेरपुर है, आहोर है, जालोर है, भीनमाल है, रानीवाड़ा है, सेवटर है, पिंडवाड़ा है और आबू है। ये जो सीटें हैं जो हम हमने आपको 11 नाम बताए, ये सीट BJP के खाते में जा रही है, ऐसा एक एग्जिट पोल में सामने आया है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करें तो पाली संभाग से सोजत हुआ, सांचौर हुआ और सिरोही हुआ, ये तीन सीटें जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में बताई गई है। इसमें कहीं ना कहीं पाली संभाग में BJP बड़ी पार्टी के रूप में उभर रही है, ऐसा इस एग्जिट पोल में बताया गया है। अब हम अगले संभाग की अगर बात करें उदयपुर, उदयपुर संभाग में पाँच ज़िले हैं, पाँच जिलों की चौबीस विधानसभा सीटों का इसमें ओपिनियन जो एग्जिट सामने आया है। इस एग्जिट पोल की अगर मैं बात करूं तो BJP को इस उदयपुर संभाग में सोलह सीटें बताई गई हैं, कांग्रेस के खाते में छः सीटें बताई गई हैं और अन्य जो है अन्य भी यहाँ पर दो सीट ले जा सकते हैं, यानी यहाँ अन्य का खाता उदयपुर संभाग में खुलता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर मैं इस तमाम समीकरण की बात करें, आप पूछ रहे होंगे BJP 16 कौन सी सीटें हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस 6 कौन सी सीटें हैं, अन्य के खाते में कौन सी दो है, तो मैं आपको बता दूं BJP गोंगुदा हुआ, उदयपुर ग्रामीण हुआ, उदयपुर शहर हुआ, मावली हुई, सलूम्बर हुआ, बेगू हुआ, निम्बाहेड़ा, बड़ी सादड़ी, कुंभलगढ़, राजसमंद, नाथद्वारा, मांडल, सहाड़ा, भीलवाड़ा, जहाजपुर और मांडलगढ़।
ये सीट जो 16 सीट जो मैंने नाम लिए, ये सारी की सारी भाजपा के खाते में एग्जिट पोल में दिखाई गई है। अब अगर मैं इंडियन नेशनल कांग्रेस कौन सी छः सीटें जीत रही है उदयपुर संभाग से उसकी बात करूं तो झालोड़ सीट है, खेरखाड़ा सीट है, वल्लभनगर सीट है, भीम सीट है, कपासन सीट है और आसीद सीट, यानी ये छः सीटें जो हैं वो इंडियन नेशनल कांग्रेस अपने खाते में ले जा सकती है, ऐसा इस एग्जिट पोल में बताया गया है। अब अन्य की अगर मैं बात करूं तो अन्य की दो सीटें जो मैंने आपको बताई, इसमें से दो चित्तौड़गढ़ है और शाहपुरा सीट, ये दोनों ही सीटों पर कहीं ना कहीं अन्य जो है वो मजबूत है। अब मैं अगले संभाग अगर भरतपुर की बात करूं तो भरतपुर में करीबन छः जिलों का एग्जिट पोल सामने है जिसकी 19 विधानसभा सीटें हैं। अब अगर छः जिलों की 19 विधानसभा सीटों की बात करें तो यहाँ भाजपा जो है मजबूती से 12 सीटें एग्जिट पोल में दिखाई गई है। इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में 5 सीटें बताई गई हैं और अन्य के खाते में 2 सीटें बताई गई हैं। अगर इन तमाम समीकरण की बात करें तो BJP कौन सी 12 सीटें ले जा सकती हैं, उसमें से कामा है, डीग है, कुम्हेर है, नंदबई है, वेर है, बाड़ी वाली सीट है, बसेड़ी है, धौलपुर है, राजाखेड़ा है, टोडा भीम है, करौली है, बामनवास है और सवाई माधोपुर। ये बारह वो सीटें हैं जो कहीं ना कहीं भाजपा ले जा सकती है, इस एग्जिट पोल के अनुसार से एक अनुमान लगाया गया है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करूं तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की कौन सी वो पांच सीटें हैं जो कांग्रेस इस संभाग से ले जा सकती है, तो उसमें नगर की सीट है, हिंडौन सीट है, सपोटरा सीट है, गंगापुर है और खंडार सीट है। ये सीट जो है कहीं ना कहीं कांग्रेस के खाते में एग्जिट पोल दिखा रहा है। अब अन्य कौन सी दो वो सीटें हैं जो अन्य सीट ले जा सकती है, तो भरतपुर शहर की एक सीट है, उसके अलावा बयाना की सीट जो है वो अन्य के खाते में जा सकती है, ऐसा एक अनुमान लगाया गया है एग्जिट पोल के अनुसार। दोस्तों, आपने सुना किस तरीके से यह पूरा एग्जिट पोल जो एक सट्टा बाजार अलग अलग तरीके से लिया गया था, वो तमाम एग्जिट पोल हमने आपके सामने रखा। हम एक बार फिर से आपसे निवेदन कर रहे हैं दोस्तों भी, अगर आपके हिसाब से किस विधानसभा सीट में बदलाव हो सकता है और कौन से विधानसभा सीट खिसक सकती है, इसको लेकर कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिए, क्योंकि आपकी प्रत्येक राय, प्रत्येक कमेंट हमारे लिए अनमोल है, जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। लगातार हमारी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं।